डार्जिलिंग में भीड के अलामाग कुछ और देखने को नहीं मिलेगा अगर आप मेरी तरह हैं इंफ्लूएंसर की वीडियो देख के आ रहो तो वो तो भला हो मेरे कुछ नोन और यहां के लोकल लोगों का जिन्नों ने मुझे एक अलग ही डार्जिलिंग गुमाया जिसका एक्सपिरियंस मैं आपको भी करवाओं उसके लिए आपको देखनी होंगी पूरी वीडियो लेकिन उसकी एक जलक आप इंट्रों में देख लो ताकि आपको यकीन हो सके कि मैं कितना सच बोल रहा हूं वरना आप बाकियों की तरह मेरे उपर भी इल्जाम लगाओके कि वा वीड़ पाको बार्य मासा ओनरण कफल पाको चेता मीरी छेला वीड़ पाको बार्य मासा ओनरण कफल पाको चेता मीरी छेला अब ये फोरी वीडियो देखने की जरूरत क्यों है आपको क्योंकि मैं आपको कुछ ऐसे ओप बीड जगे हैं और कुछ ऐसी चीजें ट्राइ करवाने वाला हूँ ना जो अगर आपने डार्जलिंग में आकर नहीं किया तो बस यहां का भीड और शोर वाला हिल स्टेशन देखकर चले जाओ तो बिना देर की ये स्टार्टी कर देते हैं हम जैसे तैसे बहुत सारी मुश्किलों का सामना करते हुए डार्जलिंग पहुँच गया अब मुश्किलों से याद आया कि अगर आपने पिछला व्लॉब नहीं देखा है तो समझना थोड़ा मुश्किल होगा भया जी तो इस व्लॉब के बाद मिस मत करना जाकर देख लेना अब आप डार्जलिंग में आकर कहां जाओगे मॉल रोड, टाइगर हिल, टॉय ट्रेन और जादा से जादा रोप हुए लेकिन मैं आपको कुछ ऐसे बहुत ही कूल ओपीट प्लेसे बताने वाला हूँ आपको क्राउट से तो दूर, शांती और पीस का फील कराने में आपको बहुत ही जादा हैप करेगा रात में यहां पहुचने के बाद बस खाना खाकर सीधे सोने के लिए पहुच गया क्योंकि औल इंडिया राइड में जो कल हमारे साथ हाथ से हुए हैं शायद ही फिर कभी हूँ भगवान करें ना ही हूँ भईया अब रात भर चैन की नीन सोने के बाद सुवए आंटी की कॉल से ही हमारी नीन खुली अब मन तो था हमारा गीजर के पानी से नहाने का लेकिन यहां दो दिन से लाइट नहीं आ रही है और इस प्रॉपर्टी के मालिक ने बोला है कि भगवाजी लाइट सिर्फ उतनी ही जलाईगे जिससे हमारा इन्वेटर चल जाया क्योंकि लाइट कब आएगी कुछ नहीं पता है यहां दो दिन से लगातार बारिश हो रही है और हमारे पिंपल्स खतम नहीं हो रहे भाई माते के चलिए नहाते हैं ठंडे ठंडे पानी से यह हमारा वाश्रूम यह हमारा रूम और यह है हमारा बलकनी व्यू डार्जलिंगा अच्छा यह पूरा पुलिस लाइन है आए दिखाते हम आपको एड़कॉप्टर बारिश कबसे हो रही हुई यह यह बारिश तो आप मतलब रुकेगी कब तक रुकेगी कुछ पता है अच्छा कदूप कब निकली थी यहां पर दूप कब निकली थी लगातार बारिश कितने दिन से वोड़ी है मैं अभी जड़ा है चलगे है दिखते हैं यह पुलिस में से अच्छा आप यह पर खाने से 50 रुपीज अच्छा प्रुपीज में खाना आप सब खा सकते हैं यह सिर्फ पुलिस वाले अच्छा चलिए अजया है यहाँ से अच्छा आप उपर पर यह तो अच्छा प्रुपीज अच्छा कितना लगेगा मैं बढ़ेंगा है इस इस वारिश नहीं रुकेगी इस नुप फला कहसे जाएगा इस वोलोग भानाग वर का यहां डार्जलिंग आप यहां पे खड़ी हमारी बाइक पता नहीं आपको दिख रही है या नहीं नहीं दिख रेगी मेंक जाएट उच़ी हैं जाई कैसे एंटी जी चिजब पुस्तोइं के विए डिटमाना करें जबादाना कि अलब एक भादाना कि जबादाना ये कों सी जगें है दाजलिंग डाली डाजलिंग डिस्टिक का पुलिस हेट क्वार्टर अच्छा डाली डाली डिस्टिक का जगा का नाम होगा डाली अच्छा डाली पुलिस हेट क्वार्टर अब आपको ये पता चली गया है कि हमारी लोकेशन थी पुलिस हेट क्वार्टर और ये जमान हमें लेने के लिए आया है तो आप वक्त आ गया है आपको इंट्रोड्यूस करवाने का कहानी के मेन केरेक्टर से यह है अंटी जी यह है विश्णु तमांग यह तो भी चुत है आप जो वाँ बताई थे जो 2022 से हमें जानती है क्योंकि उसी साल हमने चारधा म्यात्रा करी थी और यह अपने पूरे क्रू के साथ आई हुई थी यह देखे खाना बन चुका है और सभी लोग तूट पड़े हैं यह देखे लोग हाई बोली अंगल जी यह मास्चट वाव हमारे अंटी जी यह है मैनेजर अंगल जी नेपाल से इनकी शिकायत से इनकी शिकायत थी मैंने इनको रिकॉर्ड नहीं किया तो इनका परसनली एक व्लोग है तो इसा लगा अंगल जी चान्द नेगए बहुत अच्छ लगाया वह बहुत मुदा यह वह बहुत मस्छ वाव पान शौटी बारंबरनाव धानी आड़ी अगर आपको ज़्यादा कुछ जानना है तो आप चैनल पे व्लॉग जाके देख सकते हो 2022 में अपलोड की थी आज तक लाइव है अब पूरे क्रू का तो नहीं पता लेकिन आंटी जी से हमारी कंटिनूसली बाते होती है और जब इन्हें पता चला कि हम डारजलिंग आ रहे हैं तो इन्होंने कहीं और रुकने का सोचने भी नहीं दिया लेकिन अभी तक आपको एक डाउट होगा कि हम पुलिस हेटकॉर्टर्स में क्या कर रहे हैं क्योंकि आंटी के हस्बेंड और इनके जमाई यानी अंकल और जीजा दोनों ही पुलिस में हैं इस ट्रिप में जब मैं निकला था तो मन थोड़ा उदास और चिंतित इसलिय था क्योंकि अकेला था लेकिन ये ट्रिप जैसे जैसे आगे बढ़ रही है ऐसे लोगों से कनेक कर पा रहा हूँ ऐसी अमेजिंग स्टोरीज बन रही हैं जिसकी सिर्फ एक जलक ही मैं आपको दिखा पा रहा हूँ क्योंकि बाकी मैं इंजॉय करने में लगा हुआ हूँ यहां का मौसम तीन दिनों से खराब है तो हमने जादा बड़ा प्लान नहीं किया बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही थी आराम से बेकफास्ट किया आंटी से यहां लोकल सब्जीयों के बारे में जाना करम करम काफी पी ले ना जी फिलकुल है ठंदा नहीं देंगे काफी मैं डिया जो कौनसा इसका नेपाली डिश बना रही में अप पिर कौनसा नेपाली डिश क्या नाम है उसका गुंद्रू कजोल कैसे बनता हूँ उसके बाद थोड़ी सी इडिटिंग की जैसा मैंने आपको बुला सच में तीन दिनों से पावर कट है इसलिए इन्वेटर बैक अपस भी यहां ठब पड़ गया है इसलिए आपको रेस्टरेंट में भी अंदेरा ही दिखेगा इन्हीं डिसकेशन्स के बीच में हमने अपना लेंच भी फिनिश किया और सच में इतना टेस्टी खाना मैंने कई दिनों बात खाया तो तारीफ करके मैं आपको बया ही नहीं कर सकता आप बस यह बोल सकता हूँ अगर आप डारजलिंग आ रहे हैं पुलिस हेड़कॉर्टर्स के सामने दस से बारा सीड़िया नीचे उतर के एक छोटा से रेस्टरेंट है एक बार ट्राई कर लेना अरे-अरे-अरे माफ करना भाई लोग इन सभी डिसकेशन्स के बीच में मैं आपको रेस्टरेंट के हेड़ से मिलवाना तो भूली गया ये है सुप्रीम सैली मिली है सेट सैली से अरे वाह पता चल गया यहां रखे, यहां रखे, यहां रखे अच्छा और यह है स्वीठाट डेजी क्या नाव है इसका? डेजी एडेजी शेम यह दिस्टर बचादू शेम लूखसन लूँआ लेर मोँ देखने यहर नसना बड़ा की चिंगलेर अच्छा देखे, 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 देखे सैली पर यहां की सिक्योरिटी और पूरे रेस्टरांट की रिस्पॉनसबिल्टी है तो स्वीठाट डेजी पर घर की अब आपको इन लोगों के बारे में इंट्रो देना जरूरी था क्योंकि यह इस कहानी के एहम पात्र है क्योंकि हम यहां कुछ दिन और रुके हुए हैं और हर दिन हम आपको इनके बारे में इंट्रोडक्शन नहीं देना साथ है इसलिए आज ही जान लीजे यह बहुत एहम बूमी का निबाने वाले आमारी स्टोरी में अब चूकी बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही थी तो हमने फटा-फट से अपना रेन कोट डाला हेटकौर्टर्स से अपनी बाइक निकाली और निकल गए एक बहुत ही सुन्दर सी लोकेशन को एक्स्प्लोर करने के लिए जो है लामाहाटा इको पार्क यहां की एंटरिफीस मांतर 20 रुपए है और पार्किंग वगेरा की सारी सुविदाय अपलब्द अगर हम बात करें पार्क की तो वो भी बहुत साधा खुब सूरत है यहां पे एक छोटा से ट्रेक भी है जिसको करके आप लेक तक पहुँच सकते हो लेकिन मैं आपको सच बताओं तो धोन इतनी जैदा थी कि कुछ भी नहीं दिख रहा था सुबै से वेट करते करते जब हम ठक गए तो हमारी मजबूरी थी यहां पे आना और अगर मैं बात करूँ तो बाकी इंफ्लूएंसर्स की तरह मैं भी इस जगें को थोड़े से सिनमाटिक्स और कलर ग्रेडिंग के थूप ऐसा बना सकता हूँ लेकिन अगर आप आ रहे हैं तो प्लीज मौसम देख के आएं अब आज का मौसम और दिन दोनों खराब हो चुका था तो हम निकल पड़े अपना मूड बनाने के लिए अगर आप लामा हाटा इको पार्क देखने आ ही रहें तो यहां की लोकल ट्रिंग ट्राइ किये बगार मज जाएगा वैसी यह लोकल ट्रिंग पूरे डार्जलिंग की फेमस है तो आपको हर जगें मिल जाएगी लेकिन सबसे यूनीक और सबसे टेस्टी अगर आपको तुमगा ट्राइ करनी है तो यहां पे ही मिलेगी लामा हाटा इको पार्क के पास अगर आप एनर्जी ठुम पीते हैं तो यह आपके लिए स्पेशल पेशकश है भिया जी और अगर आप नहीं भी पीते हैं तो भी ट्राइ कर सकते हैं क्योंकि मुझे इसमें एनर्जी की मात्रा बहुत कम लगी और टेस्ट की बहुत जादा आप खुदी सुन लिजे इस ल बांबुगा है यह वी बांबुगा होता है अच्छा पुरा बांबुगा है सब गढ़ी रहे हैं तो इसमें खॉरम जर देए तोरे जो भाज़शा दोने है एसके पात खीचना है खीचना है और तेय बता रहे थे तेयज खीचना लोई किसना आए इसमें राई मिला हुए बाजरावाला दाना और प्लास्टिक में प्लास्टिक में प्लास्टिक में और कितने दिनों के लिए प्रिजर्ब होता है? देखके गयन में आफने से तसपंड देन कोई एक माहन नहीं अपर चाई जितना क्ति जंगोगा उतना दशा आटेगे जितना प्रिजर्ब हो अतना आटेखना दनाशाई गया वाह कितना भरो गया? पूरा? याह फुल हो गया तो अब इसको पिया जाएगा थोड़ी देर थोड़ी देर थोड़ी देर है अच्छा इसका सेंट चेकेजिए ना इसका सेंट चेकेजिए ना अच्छा एनेरजी द्रिंक है जब बैंगॉलीों का यह चाहिषन तरंचिरिंग भी अधरा में यह नहीं मिलना है, अ महरा तरंचिरिंग मार्केट यह कि नहीं मिलना, नॅगरा में बहुत मिलने और जो गोशने स्थ गॉबरा वगेरा में ब tas तो यहाँ आप भी ट्राइं कीजिए क्या बोलता है इसको इसको टॉम्बा ट्राइं कीजिए आप दी एक बार अगर डार्जिलिंग आते हैं तो थो अब यह चाहिए अब से चलिए बताएंगे टेस्ट करके कैसा लगता है कीजे गुरू किजे कैसा है बढ़िया यहां का टेस्ट किया जा हम भी कैसा खड़े होके पिया जाता है अरे यह बढ़िया आए कि अब बढ़िया है थोड़ा सही हागे पी है अएसे दिना है अब अब बढ़िया या थोड़ा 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 ताडी की तर ना लग रहा है और जैसे कि खाली हो जा रहा है अब पूरा पी डाले एक ही बार में तो अब इसमें वापिस से अरे यह थंड़ा था वापिस से हॉट वाटर लीजे इसको पूरा फिल कीजिए वापिस से पूरा यह पोर कीजिए और इसको थोड़ी देर के लिए चला के थोड़ी देर के लिए रख दीजे गरम होने के लिए अपने आप और यह दो से तीन बार करना है कितनी बार अचाँ आपको तेस्ट आपे अब नुमेद हैं आपको तेस्ट आए अपनी का टेस्ट आएक बस सब्सक्राइब करने के बाद हम सीधे पहुंचे अपने हेड़कोर्टर और आज डिनर में आंटी जी ने बनाये थे सबसे टेस्टी मोमोस और मोमोस खाके सीधे निकल गए सोने के लिए अब आपकी बेचैनी हम समझ सकते हैं क्योंकि आपको जादा कुछ देखने को नहीं मिला इस व्लॉग में लेकिन यकीन मानिये मौसम सच में बहुत जादा कराब था हम कहीं भी एक्स्प्लोर करने जाते बहिया जी सिर्फ और सिर्फ धुन देखने को मिलती लेकिन कल का मौसम बहुत साफ होने वाला है और कल हम मैक्सिमम जगहों को कवर करेंगे इसकी मैं आपको गरेंटी दे रहा अब वो मेरे उसूलों के खिलाफ है क्योंकि आपको तो पता है कि हम क्वांटिटी नहीं क्वालिटी में विलीव करते हैं वहीया जी और आपको ये भी पता है कि हमें वीडियो बनाने में टाइम लग रहा है लेकिन आप लोग सपोर्ट के नाम पे सिर्फ सौ व्यूज दे अब वैसे तो कल हम लोग बहुत सारी जगहों पर घूमने वाले हैं लेकिन जिनके लिए आप excited हो सकते हो वह जगह है ये गुफा मंदर जहां पर अच्छे लोगों की हालत खराब हो जाती है चलो यहां पूरा अंदर रास्ता बना हुएगी चलो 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 तो नीचे तक तो चलो चलो यार चलो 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 अटम जा रहा है यह है डार्जलिंग की अमेजिंग बेकरी जहां पर रम चॉकलेट चरफ होती हो और भी बहुत सारे डिलीश आइटम जो आपको कल के व् अच्रिंग मॉल रोड की सबसे फेमस दुगाद लेकिन सबसे मेन इंगरीडिंट इनका ये वाला है रम चॉफलेट इसके अंदर रम भरीजिया चलिया इसको खुद से गरम करना पड़ता है इतना ही नहीं हम आपको सिखाने वाले हैं करोड़पती बना रस खुलने माला है सबसे इंट्रस्टिंग क्यारेक्टर मिश्यादू से मुझे तो लगा था हम लोग शॉपिंग करने आए थे लेकिन में शॉपिंग तो यह है एक करोड रात थे एक करोड रात थे एक करोड ना थे एक करोड आएगा सत्तर लाकी तो आएगा जीतना भी अगोट है फ़ूल वाइट मने ना कि अ